Hello everyone, good morning to all of you. कैसे हो आप सब? अभी सुबह के बजे हैं सात, मतलब सात बजने वाले थे, अभी बजे नहीं थी, साढ़े छः के आसपास का टाइम था। और मैं आई हूँ आज पार्किंग साफ़ करने। बहुत ज़्यादा दिन हो गए थे पार्किंग की सफाई नहीं हुई थी और बहुत ज़्यादा गंदी हो रखी थी, तो मैंने झाड़ू लगा दी थी, लेकिन अभी मैंने फिर से एक बार मोटा मोटा लगाया है। एक बार तो कूड़ा इकट्ठा मैंने कर दिया था, फिर मैंने सोचा बहुत दिन बाद सफाई हो रही है तो एक बार फिर से मार दूँ। और अभी कूड़ा मैंने इकट्ठा कर लिया था, उसको मैं अभी पॉलीथीन में भर रही हूँ। एक्चुअली आई तो मैं थी नीचे धोने कि पूरी पार्किंग को धो दूँगी, लेकिन कूड़ा इतना ज़्यादा था कि आ, मैंने सोचा कि धूल मिट्टी बहुत जमी हुई है और इसके ऊपर पानी डाल दूँगी तो ये यहीं के यहीं चिपक ना जाए या फिर पानी बहुत ज़्यादा वेस्ट करना पड़ता। तो मैंने सोचा पहले झाड़ू लगा लूँगी तो ईज़िली साफ़ हो जाएगा। और बीच में खड़ी थी गाड़ी, तो मैंने सोचा पानी तो डालना है ही, तो आज नांदल साहब को भी खुश कर देते हैं और आ, उनकी गाड़ी पे भी मैंने पानी डाल दिया। मतलब आ, थोड़ी बहुत धो भी दी, ज़्यादा तो नहीं खैर। तो मुझे ये था कि भाई जो नीचे पानी डालना है वो सीधा मैं गाड़ी पर ही डाल दूँ तो नीचे अपने आप ही आ जाएगा। तो गाड़ी वैसे तो साफ़ ही थी, लेकिन ये है कि कई दिन तक यूज़ ना हो खड़े खड़े तो वो धूल मिट्टी उस पर जम जाती है। और दिल्ली में तो वैसे ही डस्ट पॉल्यूशन का ज़्यादा पंगा रहता है। और आजकल थोड़ा ठंड कम हो गई है तो सुबह भी थोड़ी जल्दी हो जाती है, मतलब रोशनी थोड़ी थोड़ी हो चुकी थी इस टाइम तक। और ऊपर सभी सोए हुए थे, तो इसलिए मैंने सोचा कि सुबह सुबह ही मैं ये काम निपटा दूँ ना, क्योंकि स्कूल से आने के बाद इतनी मेहनत करने का दिल नहीं करता, क्योंकि पार्किंग थोड़ी बड़ी है तो टाइम तो लगता ही है उसको धोने में। और फिर बच्चे भी बोलते हैं कि हम भी चलेंगे, हम भी ये करेंगे वो करेंगे, फिर वो गीले होंगे। तो इसलिए मैंने सोचा कि अभी कोई उठा नहीं है, अभी अभी सुबह सुबह मैं ये काम निपटाया हूँ। और फिर ऊपर जाके मुझे खाना वाना बनाने का काम करना था, तो कुछ तो मैं करके आई थी और गैस पे रख के आई हूँ कि जब तक स्लो स्लो गैस पे वो बन जाएगा। तो बस अब जस्ट मेरी पार्किंग की धुलाई हो गई थी। और एक रीज़न ये भी था कि फिर वो गली में पानी जाता है ना, तो अभी दिल्ली वाले तो सो के उठे भी नहीं थे, सब सो ही रहे थे। तो मैं कहा जब तक सब उठेंगे तो गली भी सूख चुकी होगी, ये ना हो कि भाई हाँ मतलब गीले पैर हों किसी के। तो चलिए बस हो चुकी है सफाई, अब थोड़ा सा बाहर से भी धोना है और अब चलते हैं ऊपर हम। और ये आज मैंने बनाई है आलू गोभी की सब्जी और साथ साथ ही मैंने दूध उबलना रख दिया था। गाय का दूध आजकल हमारे लिए आता है, तो वो अभी मैंने उबाल दिया था, रात को नहीं उबाला था, मतलब शाम को आता है वैसे तो। तो बस रोटी वोटी भी मेरी बन चुकी है, सारी किचन मैंने साफ़ कर दी है। और आज आरओ की भी सर्विस करानी है, दो दिन से थोड़ा सा दिक्कत ये कर रहा है।
अभी अभी नहा कर आई हूँ जस्ट मैं और स्कूल जाने की हो रही है तैयारी और अभी नीचे पार्किंग का बहुत सारा काम करके आई हूँ। तो चलिए स्कूल के लिए रेडी हो लेते हैं और आकर फिर घर का काम हो जाएगा शुरू। अभी मैं रेडी होकर पहुँच चुकी हूँ स्कूल और आज थोड़ा स्कूल जल्दी आ गई थी तो इसीलिए अभी वॉक कर रही हूँ मैं। और आजकल पार्क वार्क जाना बंद है कोरोना की वजह से, सेफ्टी की वजह से तो या तो छत पे वॉक करती हूँ और आज स्कूल जल्दी पहुँच गई थी तो स्कूल में ही आज चल रही वॉक। अभी शाम का टाइम है, शाम के बजे हैं छः बच्चे सो के उठ चुके हैं और जो हमारा आरओ का ठीक कराने का काम था वो अभी चल रहा है। भैया आ चुके हैं मैकेनिक मीन्स जो ठीक करते हैं और आप लोगों ने वीडियो में किसी में शायद देखा हो, मेरे आरओ के ऊपर ही ना ये वाईफाई रखा रहता है। तो वाइट कलर का है और रखे रखे वहाँ भी धूल मिट्टी जम जाती है और बहुत ऊपर है तो इस पर रेगुलर कपड़ा भी नहीं लग पाता। तो ये काम पकड़ा दिया था कमर को कि भाई साफ़ कर तू बैठ के इसको, क्योंकि ये टीवी देखता है, ये अलेक्सा देखता है तो सबसे ज़्यादा <laughs> यूज़ वाईफाई कमर ही करता है। तो फिर भाई अपनी चीज़ को आप खुद ही साफ़ करोगे तो ये अपना रगड़ने में लगा हुआ था साथ साथ टीवी भी इसका चल रहा था। लेकिन इसको बहुत देर बाद याद आया कि भाई वाईफाई का तो तेरे हाथ में है ये और फिर टीवी कैसे <laughs> चलेगा? तो इसको बहुत देर बाद ये बात समझ आई। ये आरओ ना अभी खुला पड़ा है और वो भैया इसकी सर्विस कर रहे थे, लेकिन बीच में कुछ उनको स्पेयर पार्ट्स की ज़रूरत पड़ गई तो वो लेने गए थे। तो इन बिटवीन मैंने सोचा कि इसका जो कवर है, जो उतार के रखा हुआ है नीचे तो मैं क्या उसको भी साफ़ कर देती हूँ। ऊपर से तो मैं रेगुलर उसको साफ़ करती ही रहती हूँ हफ़्ते दस दिन में, लेकिन आज मुझे अंदर से भी साफ़ करने का मौका मिल गया। तो मैंने सोचा कि जब तक वो भैया आते हैं तो इसको अंदर से अच्छे से सर्फ से, साबुन से मैं साफ़ कर लेती हूँ, क्योंकि कई बार मुझे लगता था कि बाहर से तो साफ़ हो गया, लेकिन अंदर की तरफ धुंध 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 सी दिखाई देती थी। धुंध इन द सेंस में धूल मिट्टी अंदर भी पहुँच गई थी और आरओ भी बहुत पुराना है हमारा, तो इसलिए इसको रेगुलर साफ़ करती रहती हूँ ना तो ये बिल्कुल नया लगता रहता है, कोई मानता ही नहीं है कि ये इतना पुराना हो चुका है। तो आज इसकी अंदर से भी सफाई हो गई और फिर वो भैया आने वाले थे तो मैंने सोच लिया था कि भाई उनको बोल दूँगी कि अंदर से भी मीन्स डस्टिंग कर दे। वैसे तो सर्विस उनको करनी ही थी, तो मैं क्या थोड़ा सा ध्यान से जहाँ पे धूल मिट्टी ज़्यादा है तो वहाँ फिर मैंने भैया को ना एक कपड़ा दे दिया था कॉटन का,
ये अभी अंकल ठीक करेंगे ना उसके बाद पी सकते हैं, अभी नहीं पी सकते।
अंकल
अंकल ठीक कर रहे हैं ना?
तो उससे अच्छी सफाई आज हो गई हमारी।
ठीक है।
चलो वहाँ बैठो फिर अब।
पैर नहीं करना।
इसको मोड़ मोड़ के मोड़ मोड़ के।
ये क्या निकल गया पानी? और पानी निकल गया क्या और कुछ निकल गया?
कंवर ये पेंच उठाई बेटा नीचे गिर के जो।
भैया किसका है?
ये आपका है।
अंकल को दे दो अंकल को दे दो।
लगा दूँ? फिट कर दूँ आपके अंदर?
पैर नहीं करना। पैर नहीं करना। हाय पैर नहीं करना। हाँ हाँ। अंकल अभी हो रहा है ठीक।
आरओ हो चुका है हमारा ठीक और ये फिर से सेट कर दिया है भैया ने। और उन्होंने बोला था कि इसमें जो पानी है उसको सारा निकाल देना है आपको। और ये वाला पार्ट इसका चेंज किया है, मीन्स नया लगाना पड़ा और इसी को लेने वो गए थे। और इसका ना कई दिन से टीडीएस भी थोड़ा सा डगमगा गया था मतलब टीडीएस सेट कराया है आज। अभी शाम का टाइम है, शाम के बजे हैं सात और अभी थोड़ा सा इस रूम की सफ़ाई करनी थी मुझे। आप लोगों ने सुबह वाली वीडियो में देखा होगा कि पीछे ना कपड़े रखे हुए हैं, जो कपड़े धोए थे वो मैंने तय तो लगा लिए लेकिन अभी बेड पे ही रखे हुए हैं, तो अभी पहले इनको उठाऊँगी, फिर होगी डिनर की तैयारी। और अभी बीच में ना बहुत सारा टाइम वेस्ट हो गया, आप लोगों ने वीडियो देखी होगी। कई दिन से ना फ़िल्टर बड़ा परेशान कर रहा था, मतलब उसमें धीरे धीरे पानी फ़िल्टर हो रहा था और उसका टीडीएस भी चेंज हो चुका था, तो आज वो चेक कराना था और पानी कम कम फ़िल्टर हो रहा था, तो इस वजह से पानी की थोड़ी सी दो दिन से दिक्कत थी, मतलब बड़ा देख देख के पानी को यूज़ करना पड़ रहा था, पीने का स्पेशली पानी। तो अभी उनको वैसे भैया को बोला हुआ था, कल भी वो नहीं आए, आज भी फ़ोन करने से मुश्किल से अभी शाम को आए वो, तो एक डेढ़ घंटा उसमें हमारा वेस्ट हो गया, क्योंकि किचन में तो जा ही नहीं सकता ना इंसान, क्योंकि इतनी बड़ी किचन नहीं है, वो काम कर रहे थे और उन्होंने सारा वो उतार के भी रखा हुआ था, आप लोगों ने देखा ही था। तो अभी जस्ट वो ठीक करके गए हैं, अभी भी हम पानी यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि उन्होंने बोला था कि एक बार ये पूरा फ़िल्टर हो जाएगा, उसको गिरा देना है आपको, उसके बाद ही हम यूज़ कर सकते हैं। तो बस अभी ये सब काम करके और फिर हो जाएगी डिनर की तैयारी और फिर से वही कल का रूटीन। और डांस वाली जो वीडियो मैंने बोला था वो मेरे डांस वाले चैनल पर डल चुकी है, दो वीडियो मैं वहाँ डाल चुकी हूँ, अगर आप लोगों ने नहीं देखी अब तक तो वहाँ जाके देख लीजिए। अच्छे अच्छे कमेंट्स, अच्छे अच्छे व्यूज़ वहाँ पर आ रहे हैं और ऐसे ही अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखिएगा। आज के लिए बस इतना ही था। Thanks for watching, bye bye.